तो डे टू को स्टार्ट करने जा रहे हैं फोर्टी आवर्स का डे टू। तो देखिए प्रीवियस लेक्चर में मैंने आपको कल बहुत सारी बेसिक टर्मिनोलॉजीज के बारे में डिस्कशन किया, लेवी के बारे में हमने डिस्कस किया, कॉन्स्टिट्यूशन के बारे में डिस्कस किया, यूएस के पार्लियामेंट के बारे में डिस्कशन किया, यूएस की सिटीजनशिप के बारे में डिस्कशन किया। सो वो सारी चीजें हमने कल डिस्कस की थी, लेकिन कल मैंने एक कॉन्सेप्ट आपको समझाया था पेरोल से रिलेटेड डिडक्शन के बारे में, लेकिन वो कॉन्सेप्ट पूरा डिटेल में हम डिस्कस नहीं कर पाए थे। सो आज पहले उस कॉन्सेप्ट को हम डिस्कस करेंगे जिससे कि आपको प्रॉपरली अंडरस्टैंडिंग हो जाए, और बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है जो हम डिस्कस करने जा रहे हैं। स्क्रीन सभी लोगों को विजिबल होगी, एक बार चैट बॉक्स में लिख देना बस, क्योंकि अभी 150 के ऊपर स्टूडेंट हैं, so it is very difficult कि सभी की चैट पढ़ पाए। चलिए, सभी को विजिबल है। तो आज मैं आपके साथ में डिस्कस करने जा रहा हूं payroll tax की अकाउंटिंग। मतलब इस पर्टिकुलर लेक्चर में हम लोग payroll tax की अकाउंटिंग को सीख रहे हैं, और payroll tax का जब आप आपकी ग्रॉस इनकम का कैलकुलेशन करेंगे तो उसके ऊपर क्या इफेक्ट पड़ेगा ये हम सीखने जा रहे हैं। मतलब आप ये समझिए कि आपको मैं FICA tax नहीं समझा रहा हूं, मैं उसके टैक्स के प्रोविजन नहीं, आज मेरा कंसर्न है payroll tax की अकाउंटिंग आपको सिखाना। आप में से बहुत सारे स्टूडेंट ने इंडिया में प्रोविडेंट फंड सुना होगा, सुना है कि नहीं सुना? पीएफ की अकाउंटिंग, प्रोविडेंट फंड सुना होगा। तो हम प्रोविडेंट फंड के जैसे ही इसको समझेंगे, लेकिन आज हम समझने वाले हैं payroll tax accounting. तो जरा ऐसे स्टूडेंट हैंड रेस करें जो बिल्कुल नॉन कॉमर्स बैकग्राउंड के हैं, जिनका कॉमर्स से कोई लेना देना नहीं है। सबसे पहले वो लोग हैंड रेस कर दें कि सर हमने कभी जिंदगी में अकाउंटिंग नहीं पढ़ा, तो कुछ, ताकि मैं और भी डिटेल में इन चीजों को डिस्कस कर सकूं। चलिए, कुछ क्लास में स्टूडेंट हैं जो कि अकाउंटिंग बैकग्राउंड के नहीं है, लेकिन आपको सब समझ में आएगा। अब मैं एक एग्जांपल के थ्रू समझाऊं उसके पहले हमें समझना पड़ेगा कि payroll tax के दो कंपोनेंट होते हैं। वो दो कंपोनेंट के नाम यहां पर आपको देखने को मिलेंगे, जिसको हम FICA tax बोल रहे हैं। एक है Medicare tax और एक social security tax. Social security tax और एक है आपका Medicare. लेकिन मैं अभी नाम मिटा दे रहा हूं क्योंकि मैंने आपको कॉन्सेप्ट से ज्यादा अकाउंटिंग सिखानी। तो आप समझिए कि payroll tax के बारे में बात कर रहे हैं, तो सोचिए कि एक payroll tax को आपने समझना है तो मैं यहां पे एक छोटा सा एग्जांपल बनाऊंगा। ये एक कंपनी है, ठीक है, और ये उसके एम्प्लॉई हैं। ठीक है सर, ये एम्प्लॉई है। एम्प्लॉई के लिए भी हम एक डायग्राम बना लेते हैं छोटा सा। ये एम्प्लॉई है, ये employee of group of employee. ठीक है, अब कंपनी कहीं ना कहीं अपने एम्प्लॉई को सैलरी देती होगी। यस सर, डेफिनेटली कंपनी में वो जॉब करते हैं तो उनको सैलरी मिलती है। अब यूएस गवर्नमेंट का एक सिंपल सा लॉजिक है कि अगर आपकी कंपनी में कोई जॉब करता है तो आपके दो ऑब्लिगेशन है, दो ऑब्लिगेशन है कि सबसे पहला, आप उनके हिस्से का payroll tax, उनको जो पे चेक कर रहे हो उसमें से डिडक्शन ले लो, उसको काट लो। मतलब मैं सिंपल सी बात कहूँ कि आप किसी कंपनी में जॉब करते हैं तो गवर्नमेंट ने कंपनी के ऊपर रिस्पॉन्सिबिलिटी डाली कि यार एम्प्लॉय को भी टैक्स पे करना पड़ेगा, लेकिन हम एम्प्लॉय को नहीं पकड़ सकते। आप सोचिए, जैसे मैं गवर्नमेंट हूँ, अभी राइट now 162 स्टूडेंट, मैं एक एक से बात करूँ, गवर्नमेंट बहुत बड़ी होती है तो गवर्नमेंट सारे एम्प्लॉय को तो ट्रेस नहीं कर सकती, लेकिन वो कंपनी को ट्रेस कर सकती है। तो गवर्नमेंट ने क्या रूल बना दिया कि आप अगर अपने एम्प्लॉय को सैलरी पे कर रहे हो ना, तो उनको जो सैलरी पे करोगे उसमें से उनका payroll tax काट लो और हमको जमा करा दो। ये बात सबको समझ में आई? ये बात सबको क्लियर है कि एम्प्लॉयर को क्या करना पड़ेगा, एम्प्लॉय को अगर सैलरी देना है तो उनका payroll tax काटना है। दूसरी एक और बात उन्होंने बोल दी कि यार वो जितना कंट्रीब्यूशन करेंगे ना, सेम कंट्रीब्यूशन आपको करना है। एक बात और बोल दी कि सर एक तो जो एम्प्लॉय कंट्रीब्यूशन करेंगे वो अलग है, लेकिन आप भी करोगे। और तीसरा उन्होंने बोला कि आप उनको सैलरी पे कर रहे हो, हाँ सर उनको सैलरी पे कर रहे हैं, तो उनके लिए वो इनकम है, बिल्कुल ठीक बात है सर, एम्प्लॉय के लिए इनकम है, तो उनके ऊपर जो टैक्स लगना चाहिए उसका कुछ पोर्शन आप हमको डिपॉजिट कर दो। इसको बोल रहे हैं विथ हेल्ड टैक्स। बात समझ में आती है कि एम्प्लॉय अगर सैलरी कमा रहा है तो गवर्नमेंट चाहेगी ना कि उनसे फेडरल टैक्स कलेक्ट कर लिया जाए। ये बात सबको समझ में आ गई होगी कि हाँ सर आप बिल्कुल ठीक बोल रहे हैं कि एम्प्लॉयर के ऊपर रिस्पॉन्सिबिलिटी डाल दी गई कि वो एम्प्लॉय के चेक में से एक तो उसका payroll tax डिडक्ट कर ले और जितना डिडक्ट किया उतना खुद भी कंट्रीब्यूट कर दे और वो उठा के सीधे गवर्नमेंट को दे दे। और क्योंकि एम्प्लॉय सैलरी ले रहे हैं मतलब इनकम कमा रहे हैं, तो उस इनकम के ऊपर उनका टैक्स बनना चाहिए, वो टैक्स भी आप काट कर हमें जमा करा दो। क्या ऐसा कॉन्सेप्ट आपने इंडिया में सुना है? कितने लोगों ने सुना है? मतलब मेरी क्लास का तो एक सिंपल ऑब्जेक्ट है कि चार्टर्ड अकाउंटेंट बैठे या बिल्कुल बीकॉम स्टूडेंट बैठे, मैं सबको समझ में इस तरीके से चलता हूँ। लेकिन मैं जानना चाहता हूँ कि आपने ये सुना है कि नहीं सुना है। सुना होगा सर, हमने इंडिया में सुना टीडीएस के नाम से, लेकिन आपने सुना है आपने उसकी अकाउंटिंग थोड़ी सीखी होगी, आपको पूरा टैक्स का ट्रीटमेंट भी तो समझ में आना चाहिए ना। तो अब हम इसके लिए एक एग्जांपल बनाएँगे, ठीक है। इस एग्जांपल से आप मुझे बताना, मैं आपसे गुजारिश करूँगा कि पहले स्क्रीन पर पेन ना चलाएँ, इससे क्या होता है टीचर हो जाता है डिस्ट्रैक्ट, समझाने कुछ और जा रहे थे, आपने उठा के पेन मार दिया यहाँ, तो इमोशन देखो फिर नहीं मान रहे, इमोशंस पे कंट्रोल रखो बेटा, है ना, क्योंकि अभी इससे क्लास का शेड्यूल गड़बड़ा जाता है कि आदमी वो तुम्हारी स्क्रीन पे देखने चले जाता है। चलिए एग्जाम्पल, तो सर एग्जाम्पल बनाते हैं। लेट से ये जो एम्प्लॉय थे इसका नाम हम लिख देते हैं मिस्टर टॉम, ये कंपनी में जॉब करते हैं ना, एम्प्लॉय है भाई साहब, ठीक है सर। और लेट से टॉम की सैलरी है ट्वेंटी थाउजेंड डॉलर, ठीक है सर। और as per US tax law इनको फेडरल टैक्स इस सैलरी के ऊपर टेन परसेंट पे करना पड़ता है। मतलब एक रूल है कि इनको जो भी सैलरी मिलेगी उसके ऊपर ये फेडरल टैक्स विथहेल्ड कटवा देंगे और जमा करा। उसके साथ साथ वहाँ पर एक FICA TAXE यानी कि payroll tax, payroll tax है फिफ्टीन पॉइंट थ्री परसेंट। बात सब समझ में आ रही है कि नहीं आ रही कि हाँ सर payroll tax है fifteen point three percent, federal tax है टेन परसेंट, और इस फिफ्टीन पॉइंट थ्री का जो फिफ्टी परसेंट कॉन्ट्रीब्यूशन है वो एम्प्लॉय ने करना है और फिफ्टी परसेंट एम्प्लॉय ने करना। मेरा पहला क्वेश्चन आप लोगों से ये है कि एक तो हम फेडरल टैक्स काटेंगे सामने वाले का और एक हम काटेंगे उसका payroll tax, उसको कैश में कितना पेमेंट करना चाहिए कंपनी के द्वारा। अब आप किसी कंपनी में अकाउंटेंट बन गए, टैक्स अकाउंटेंट, तो आपको सबसे पहले तो ये पता होना चाहिए ना उस एम्प्लॉय को कितना पेमेंट करना। पेरोल अकाउंटिंग में अगर आपकी जॉब लग जाए तो आपको यही नहीं पता होगा कैलकुलेशन कैसे करोगे। और किसी अच्छी कंपनी में इंटरव्यू के लिए जाते हो और वहाँ का अगर सीपी आपसे इंटरव्यू पूछ ले कि हाउ मच कैश पेमेंट, तो आपको बताना है। अब मैं आपको दो मिनट का समय दूँगा, इसके लिए मैं मीटिंग को पॉज करूँगी। तो देखो ऐसी सिचुएशन में अभी आपने पूछा सर कैश कितना पेमेंट करना पड़ेगा, तो सबसे पहले सैलरी थी ट्वेंटी थाउजेंड, है ना। तो उसमें से तो हम क्या बोल रहे हैं कि आपका फेडरल टैक्स काट लेंगे। फेडरल टैक्स काट लो, ट्वेंटी थाउजेंड का टेन परसेंट होता है सर, टू थाउजेंड माइनस कर दो, क्या दिक्कत है, कोई दिक्कत ही नहीं। सैलरी ट्वेंटी थाउजेंड पे करना, उसमें से दस परसेंट काट लेंगे। उसके बाद दूसरा कॉन्सेप्ट मैंने बोला payroll tax, लेकिन payroll tax का पूरा नहीं काटेंगे। फिफ्टीन पॉइंट थ्री का एम्प्लॉयर का जो कंट्रीब्यूशन है फिफ्टी परसेंट है, एम्प्लॉय का फिफ्टी परसेंट है। तो सर फिफ्टीन पॉइंट थ्री का कितना होता है, सेवन पॉइंट सिक्स फाइव होगा, तो इसका लगा दे सीधे सेवन पॉइंट सिक्स, तो ट्वेंटी थाउजेंड इंटू सेवन पॉइंट सिक्स फाइव ये परसेंट ये लगा दिया। ये भी माइनस करना है तो माइनस वन फाइव थ्री जीरो। अब देखो इस क्वेश्चन में ही आप लोग गलत थे, ये तो हो गया बेटा कैश पेमेंट, तो ये हो गया नेट कट के sixteen thousand four hundred seventy. Very good, बहुत सारे बच्चे सही थे, बहुत सारे बच्चे गलत थे। अब जो गलत थे वो क्यों गलत थे वो अपने आप को एनालाइज करें। क्या मैंने इसमें कोई रॉकेट साइंस किया? सिंपल सी बात, बात समझ में आ गई सभी को। सिक्सटीन थाउजेंड फोर हंड्रेड सेवेंटी हमें कैश में पेमेंट करना पड़ा, कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए छोटे से कॉन्सेप्ट में। अब मेरा अगला कॉन्सेप्ट आपके सामने दूसरा, ये तो हो गया क्वेश्चन नंबर वन। अब आएगा question number two. Question number two, employer के लिए टोटल एक्सपेंसेस बताइए। टोटल एक्सपेंसेस जिसमें दो चीजें आ जाएंगी, एक आ जाएगा payroll tax plus salary. अगर आपने ये बता दिया तो आप एक अच्छे अकाउंटेंट बनने के काबिल तो बन ही चुके हैं। एम्प्लॉयर के लिए टोटल एक्सपेंसेस जिसमें payroll tax plus salary as a expenses वो क्लेम कर सकता है। क्यों ये जरूरी है बेटा, इस बात को जानना इसलिए जरूरी कि जब आप पार्ट वन पढ़ोगे तो आपको ये तो पता हो कि मैं एज ए एक्सपेंसेस कितना क्लेम कर सकता हूं। अगर मेरा बिजनेस है इंडिविजुअल के रूप में, मैं किसी को सैलरी पे कर रहा हूं तो मुझे ये तो पता हो मेरा खर्चा कितना हुआ, क्योंकि इनकम में से एक्सपेंसेस माइनस होते हैं। तो आपको अगेन मैंने एक चांस दिया, अपना अपना आंसर लिखना है, अपना दिमाग लगाना है, खर्चा कितना हुआ। मैं तो खर्चा पूछ रहा हूं आपसे सीधी हिंदी भाषा में, खर्चा कितना हुआ, एक्सपेंसेस। अब आपको मौका दिया है। बहुत सारे बच्चे अट्ठारह हजार बोल रहे हैं, कोई उन्नीस हजार पांच सौ तीस बोल रहा है, कोई अठारह चार सौ सत्तर बोल रहा है। देखो इस क्लास में कितने कितने डिफरेंट, मतलब आपके कॉन्सेप्ट कितने हिले हुए हैं, और आप पढ़ने जा रहे हो Enrolled Agent, US taxation और uscpa, और आपको अभी एक्सपेंसेस क्लेम करते नहीं आ रहा है।
तो चलिए सबके आंसर में बहुत हद तक कॉमन आंसर है ट्वेंटी वन फाइव थर्टी, देख लेते हैं कितनों का सही है। ये आंसर बहुत लोगों ने दिया है तो मैं इसको अभी थोड़ी देर के लिए सही मान रहा हूं, लेकिन अब मैं इसका आंसर लिखूंगा यहां पर। सबसे सीधी बात है कि हमें तो सैलरी पे करना है, सीधी बात है। अब सैलरी हमें कितनी पे करना है, ट्वेंटी थाउजेंड। अब इसमें से हमने क्या काट के गवर्नमेंट को डिपॉजिट किया, उससे हमें क्या लेना, हमारे जेब से एम्प्लॉयर एम्प्लॉय को बोल रहा भैया आपकी सैलरी है ट्वेंटी थाउजेंड, ये ट्वेंटी थाउजेंड ले लो, और इस ट्वेंटी थाउजेंड के ऊपर हमें खुद को भी फिफ्टी परसेंट का कंट्रीब्यूशन करना है, seven point six five. Our contribution मतलब एम्प्लॉयर कंट्री, एम्प्लॉयर कंट्री। वो तो सीधी बात है सर, ट्वेंटी थाउजेंड का सेवन पॉइंट सिक्स फाइव, इसमें क्या दिक्कत थी आप? तो ये टोटल हो गया। देखो कितने बच्चों ने सही आंसर दिया है, बहुत अच्छी बात। क्या दिक्कत थी इसमें? ट्वेंटी वन, हमें उससे क्या लेना देना कि उस बीस हजार में से काट के, अब आप बोलोगे सर हमने उसको कैश में पेमेंट किया सिक्सटीन थाउजेंड फोर हंड्रेड सेवेंटी, हमारे लिए एक्सपेंडिचर हो गया टू वन फाइव थ्री जीरो। हमको समझ में नहीं आई बात। पहली बात तो कितनों को ये बात समझ में नहीं आई, वो हैंड रेज कर दो बेटा। अब मुझे बताइए, मैं आपसे क्वेश्चन पूछता हूं यार, जो कंट्रीब्यूशन एम्प्लॉय ने किया क्या मेरा खर्चा है? मैं आपसे क्या पूछ रहा हूं, हमने ये पंद्रह सौ तीस का कंट्रीब्यूशन एम्प्लॉय का था कि मेरा था? अरे उसका काट के मैंने गवर्नमेंट को डिपॉजिट किया, तो मैं क्या उसको भी एक्सपेंडिचर अपना मान लूं? क्वेश्चन नंबर थ्री, देखो आपसे परमुटेशन एग्जाम में एमसीक्यू में आप क्यों फंसते हो, क्योंकि आप लॉजिक से नहीं चलते। तीसरा क्वेश्चन मेरा, payroll tax डिडक्शन कौन बताएगा? Payroll tax डिडक्शन कितनी मिलना चाहिए एम्प्लॉयर को? तीन क्वेश्चन मैंने आपसे पूछ लिए, आप लोगों को आंसर लिखते जाना है सभी को। तो सर सीधी बात है, payroll tax डिडक्शन जो मैंने कंट्रीब्यूट किया उसी की मिलेगी ना, वो भाई साहब ने जो कंट्रीब्यूट किया उससे मेरा क्या लेना देना। मैंने तो गवर्नमेंट के प्रॉक्सी के रूप में काम किया। कितनों को ये बात समझ में आ गई कि सर मैंने गवर्नमेंट के प्रॉक्सी के रूप में काम किया? बात समझ में आई कि नहीं आई कि गवर्नमेंट के प्रॉक्सी के रूप में काम किया? सर गवर्नमेंट ने बोला कि भैया आप उससे टैक्स कलेक्ट करके हमको डिपॉजिट कर दो, तो हमने तो गवर्नमेंट के बिहाफ पे कलेक्ट करके गवर्नमेंट को डिपॉजिट, हम तो बीच के मीडियोकर हैं, तो वो हमारे लिए डिडक्शन थोड़ी, हमारे लिए तो हमारा कंट्रीब्यूशन। तो सर हमें दिमाग इतना लगाना है कि हमारी, हमने सैलरी पे की ट्वेंटी थाउजेंड, ट्वेंटी थाउजेंड का seven point six five percentage, बस एग्जाम में इसी पे कसम खा के चलना है। ये हो गया payroll. क्वेश्चन नंबर देखो, एक में हमने तीन एमसीक्यू बनाए, चौथा एमसीक्यू आप भी बोलोगे सर मजा आ गया, सारी चीजें आपने समझा दी। Employee income, employee salary income कितनी कहलाएगी? ग्रॉस, अभी ग्रॉस। तो सर सीधी बात है, एम्प्लॉय भाई साहब बोलेगा ना कि भैया मेरे लिए तो सैलरी ट्वेंटी थाउजेंड है जो मुझे मिली है, इसमें से आपने दस परसेंट टैक्स काट लिया, उससे मुझे क्या लेना देना, इनकम तो ट्वेंटी थाउजेंड ही है ना। मैंने टैक्स जो काट के गवर्नमेंट को डिपॉजिट किया वो कोई मेरा एक्सपेंसेस थोड़ी है, इस इनकम के ऊपर ही तो मुझे टैक्स भरना पड़ता है, वो मैंने ना भरते हुए मेरे एम्प्लॉयर ने भर दिया। बात समझ में आई कि सर मेरी इनकम तो ट्वेंटी थाउजेंड है, क्या दिक्कत है इसमें? ये चौथा क्वेश्चन हो गया। Question number fifth, question number fifth है एम्प्लॉय का, सॉरी गवर्नमेंट का टोटल payroll tax कितना आया गवर्नमेंट के बाद, government share of payroll tax, ये भी आप बता दोगे कि गवर्नमेंट को इस पर्टिकुलर ट्रांजेक्शन में कितना payroll tax मिला, सब बता दोगे आप। तो आप सीधा बोलोगे सर आप भी सर मजे लेते हो, ट्वेंटी थाउजेंड का हमने क्या करना है, फिफ्टीन पॉइंट थ्री परसेंटेज लगाना, three zero six zero. Question number six, true और फॉल्स में बोलना है। ये जो विथ हेल्ड टैक्स था इज डिडक्टेबल और not deductible? It is deductible और not deductible in the hand of employer? कितने लोगों को लगता है डिडक्टेबल है वो लिखते जाएँ।
डिडक्टेबल मतलब, अब डिडक्टेबल मतलब कितने लोग इसको खर्चा मान लेते हैं। फिर फिर मातृभाषा में समझा रहा हूं, इससे सिंपल लैंग्वेज में कोई नहीं समझाएगा। बेटा इस बात की काहे की डिडक्शन मिलेगी यार? सीधी बात है, आप सामने वाले को ट्वेंटी थाउजेंड बोल रहे हो कि भैया मैंने आपको ट्वेंटी सैलरी नहीं पे करनी, मैंने तो आपके बिहाफ पे गवर्नमेंट को दो हजार पहले पे करना, तो मैं आपको जेब से अट्ठारह पे कर रहा हूं। मैं इस विथ हेल्ड टैक्स की भी डिडक्शन ले लूंगा क्या अलग से? मैं ऑलरेडी सैलरी की ट्वेंटी थाउजेंड डिडक्शन ले चुका हूं, तो मेरे को अलग से विथ हेल्ड टैक्स की कोई डिडक्शन नहीं मिलेगी। हम तो सैलरी की डिडक्शन ले चुके हैं, तो विथ हेल्ड टैक्स की काई की डिडक्शन? तो एग्जामिनर आपको कंफ्यूज करने के लिए दे दे विथ हेल्ड टैक्स, आप पता चले इनकम उसको एक्सपेंडिचर मान रहे हो। अब एक स्टूडेंट ने पूछा फेडरल टैक्स का क्या मतलब होता है? फेडरल टैक्स का मतलब होता है इनकम टैक्स, जिसको आप इंडिया में टीडीएस बोलते हो। लेकिन बेटा मैं यहाँ पे टीडीएस नहीं बोलना चाह रहा हूं, पूछो क्यों नहीं बोलना चाह रहा हूं। टैक्स डिडक्टेड सोर्स, चिदम्बरम साहब को याद नहीं करना चाह रहा हूं, P Chidambaram finance minister of India, जब उन्होंने ये इंट्रोड्यूस किया। हम अमेरिका का टैक्स पढ़ रहे हैं बेटा, जब हम पढ़ अमेरिका को रहे हैं तो हम इंडिया की बात क्यों कर रहे हैं? लेकिन आप सभी तो वर्किंग प्रोफेशनल हो, तो थोड़ा सा को रिलेशन करने के लिए मैंने आपको समझा। तो अब मुझे बताओ, अब असली कहानी शुरू होती है एडवांस, सबसे कॉम्प्लिकेटेड जनरल एंट्री जो बता देगा, क्योंकि जनरल एंट्री Enrolled Agent की एग्जाम का पार्ट नहीं है, लेकिन uscpa के एग्जाम का पार्ट है, क्योंकि ये फंडामेंटल क्लासेस तो यूएस टैक्सेशन की है। लेकिन हम क्योंकि कॉन्सेप्ट को समझ रहे हैं, कई बच्चे बोल रहे सर क्वेश्चन नंबर सिक्स को फिर से एक्सप्लेन कर दीजिए, अभी एंड में कर दूंगा, पहले जनरल एंट्री। अब जनरल एंट्री जो होगी वो दो लोगों की बुक्स में हो सकती है, एक हो सकती है एम्प्लॉयर की बुक्स में और एक हो सकती है एम्प्लॉय की बुक्स में। कितने लोग इसको जानना चाहते हैं सर जनरल एंट्री? वैसे काम की नहीं है Enrolled Agent स्टूडेंट के एग्जाम के लिए, लेकिन uscpa के स्टूडेंट के लिए तो हंड्रेड परसेंट काम की है। तो अब मुझे बताइए, और आप में से जो इसकी जनरल एंट्री बता दे वो तो फिर या तो चार्टर्ड अकाउंटेंट होगा स्टूडेंट एग्जाम्पल में, in the books of employer अगर आप इसकी जनरल एंट्री बता देते हैं तो you are a chartered accountant, पहली चीज, या आपने अपनी ग्रेजुएशन में बहुत अच्छे से पढ़ाई करी है, या आप मेरे सीपीए के स्टूडेंट हैं। तीन ही सिचुएशन है, चौथी सिचुएशन नहीं हो सकती। इधर you are a chartered accountant, या सीपीए में आप मुझसे पढ़ते हैं, या आपने कॉन्सेप्ट जो है ग्रेजुएशन में ही बहुत अच्छे क्लियर कर लिए। एक मिनट का मौका मैं समझा दूं। देखो एक सीए ने आंसर दे दिया इसका, अब वो एंट्री को मैं एंड में मिला लूंगा।
और एंट्री पूरी अच्छे से लिखना, ऐसा नहीं कि कुछ भी लिख दिया। एक मिनट का मौका दिया है और मैं जब तक इस कॉपी क्वेश्चन को कॉपी पेस्ट कर रहा हूं नीचे, फिर देखो आपको मैं जनरल एंट्री भी समझाऊंगा। ये करा कॉपी और ये पेस्ट, मतलब अगर आपको ये जनरल एंट्री आ गई तो आप एक पेरोल अकाउंटिंग के लिए तो एलिजिबल हो गए। सैलरी अकाउंट डेबिट ये करेंगे ना सर? बिल्कुल करेंगे सर। सैलरी अकाउंट डेबिट करना है हमें, और एक काम करना है टू हमारे जेब से कुछ कैश में जाने वाला वो क्रेडिट करना है, पहली बात तो ये। और दूसरा हमें एक फेडरल टैक्स गवर्नमेंट को डिपॉजिट करना है, तो उसके लिए एक लायबिलिटी बनानी पड़ेगी टू फेडरल टैक्स पेबल। इतना तो सबको आना चाहिए कि सर ये सब तो है। तो सर सीधा गणित है, फेडरल टैक्स पेबल, पेबल कितना था? Ten percent of twenty thousand, तो क्रेडिट मारो। अब ये क्रेडिट क्यों मारा? अभी मैं आपको डेबिट क्रेडिट नहीं सिखा रहा हूं क्योंकि टैक्सेशन की क्लास है, तो मैं आपको डेबिट क्रेडिट नहीं सिखा रहा हूं, पर इतना आपको पता होना चाहिए कि लायबिलिटी है तो क्रेडिट कर दिया। सर सैलरी एक्सपेंसेस तो हमारे लिए अभी यहां पर ट्वेंटी थाउजेंड ही है, क्योंकि सैलरी के रूप में ट्वेंटी थाउजेंड गया है। अब हमारे लिए एक काम और है, Payroll tax एक्सपेंसेस। अब payroll tax एक्सपेंसेस कितना है ये आपने बताना है। तो सर आपने खुद नहीं बोला था कि हमारा एम्प्लॉयर का कंट्रीब्यूशन, तो सीधे निकाल दो एक्सपेंसेस के रूप में इस ट्वेंटी थाउजेंड का सेवन पॉइंट सिक्स फाइव परसेंट। ये हमें जेब से देना पड़ेगा सर, पंद्रह सौ फिफ्टीन थर्टी डॉलर। अभी कैश का कैलकुलेशन सबसे एंड में करूंगा। अब एक काम मुझे और करना, मेरे पर एक लायबिलिटी भी आ गई है, payroll टैक्स पेबल, और ब्रैकेट में मैं लिख दूं एम्प्लॉयर शेयर। बात समझ में आती है कि नहीं आती है? थोड़ा साइज छोटा कर लेते हैं जिससे आपको दिख सके।
कि सर अभी आपने क्या किया, payroll tax payable employer share credit करना है ना, तो हमारा शेयर ये था 1530, और एक और नीचे अब यहाँ पर एम्प्लॉय कर दूँगा, वो भी हमें पता है 1530। क्लियर है। अब हम बात करें, अब कैश कितना पेमेंट करना है उसका वर्किंग नोट यहाँ बना लेते हैं, उसका वर्किंग नोट बना लेते हैं ना कि अभी कितना पेमेंट करना है एम्प्लॉय को। एम्प्लॉय से बोला भैया 20,000 सैलरी थी तुम्हारी, है ना, 20,000 आपकी सैलरी थी, तो सबसे पहले तो मैंने 2,000 आपका कौन सा टैक्स काट लिया, विथ हेल्ड टैक्स जो कि फेडरल टैक्स है, वो मैं यहाँ पे क्रेडिट कर चुका हूं, और मैंने आपका एक और काटा है 1530, मैं आपको 16,470 दे रहा हूं, क्रेडिट साइड है ना, तो ये मैं क्रेडिट वाले फिगर इधर उठा लेता हूं, इधर एक्स इधर कर, कोई गलती नहीं होना चाहिए, टैली होना चाहिए अपना अकाउंट। ये क्रेडिट साइड 21,530, ये देखो 21,530, और इधर भी 21,530, कितना सिंपल, क्लियर हो गई सभी। अब आप बताओ वैल्यू एडिशन हुआ कि नहीं बेसिक क्लास में? हमने कितने मिनट ले लिए? ऑलमोस्ट 28 मिनट। एक कॉन्सेप्ट को समझाने में अगर 28 मिनट लिए, लेकिन हमने सारे परमुटेशन कॉम्बिनेशन। अब ये तो हो गई एम्प्लॉयर की बुक्स में एंट्री। अब आप सोचो आप यूएस टैक्स का काम कर रहे हो, यूएस का कोई क्लाइंट है इंडिविजुअल और वो हाई इनकम ब्रैकेट में कवर होता है, तो क्या उसकी अकाउंटिंग आपको थोड़ी सी, अगर आपको एक अच्छा टैक्स प्रोफेशनल बनना है तो थोड़ा सा यूएस गैप की अकाउंटिंग भी आपको आनी चाहिए। अब एम्प्लॉय भाई साहब की बुक्स में एंट्री करें, एम्प्लॉय की बुक्स में भी एंट्री होनी चाहिए अगर वो भी अपनी अकाउंटिंग करता है तो। सबसे पहले तो वो दिमाग लगाएगा कि अपने जेब में कैश, कैश कितना आया। वो तो बोलेगा भैया मेरे जेब में तो 16470 आया, मैं डेबिट कर देता। उसकी सैलरी इनकम आपको पता है कितनी क्रेडिट करना चाहिए। आपका काम है टू सैलरी इनकम। वो बोलेगा मैं उस कंपनी में काम करता था, मेरी इनकम 20,000 होनी चाहिए क्रेडिट, क्योंकि उस गव, उस एम्प्लॉयर ने मेरा टीडीएस काट लिया, जिसको आप बोलते हो टीडीएस, लेकिन मैं उसको टीडीएस नहीं बोल रहा हूँ, मैं इसको विथ हेल्ड टैक्स बोल रहा हूँ। तो मैं इस विथ हेल्ड टैक्स को, जैसे इंडिया में आपका टीडीएस कट जाता है तो आप क्या करते हो, चलो ये बताओ, आप बताओ कि आपका इंडिया में टीडीएस कट जाता है तो आप क्या करते हो?
सर कई बच्चे बोले सर रिफंड ले लेते हैं। ओ हो हो, रिफंड ले लेते हो, ऐसा नहीं करते हो बेटा। जब आप अपना इनकम टैक्स का रिटर्न फाइल करते हो, आईटीआर, कौन सा फॉर्म होता है आईटीआर सैलरी के लिए? कभी फाइल किया है इनकम टैक्स का रिटर्न आईटीआर वन? तो आप जब अपनी इनकम टैक्स की लायबिलिटी निकालते हो तो जो एम्प्लॉयर ने आपका टीडीएस काटा था ना, जो आपका फाइनल टैक्स बनता, उससे ऑटोमेटिक सेट ऑफ करके बैलेंस आप जमा करा देते हो। टैक्स की क्रेडिट ले लेते हो आप टीडीएस की, यही करते हो ना। अगर आप एक नॉन कॉमर्स स्टूडेंट हो तो ये कॉन्सेप्ट थोड़ा सा टेक्निकल हो सकता है, लेकिन ये एडवांस कॉन्सेप्ट है जो कि Enrolled Agent में नहीं पूछा जाएगा। लेकिन मैंने आपको कोई Enrolled Agent थोड़ी अकेले बनाना है, इस मैंने तो आपको प्रोफेशनल बनाना है। तो सर अब हम यहाँ पे क्या करें, इस जनरल एंट्री इसको क्या माने, अब बात शुरू होती है यहाँ पर। तो अब मेरे लिए इसको मैं विथ हेल्ड टैक्स जो मेरा कट चुका है इसको लिख दो फेडरल टैक्स, जो एक तरीके से मैं एडवांस में भर चुका हूं, तो वो कितना भर चुका हूं, टू थाउजेंड ही था ना। अब क्वेश्चन ये आता है कि सर एक तरफ तो मेरा payroll tax भी कट चुका है, अब उस payroll tax का क्या करें? Payroll tax तो मेरे लिए वो मेरे लिए एक्स payroll tax तो मैं पे कर चुका हूं, वो कितना कर चुका हूं, वन फाइव थ्री जीरो। देखिए टैली हो जाता है, payroll tax मैं भी तो भर रहा हूं ना। बात समझ में आ गई कि मैंने भी तो payroll tax भरा है कि नहीं भरा, भले मेरे जेब से नहीं गया है, ये किसने काट लिया है, एम्प्लॉयर ने, तो मैंने भी अपना payroll tax पे किया है। बात समझ में आ गई। हमने payroll tax की पूरी की पूरी अकाउंटिंग सीख ली बेटा, सबको क्लियर हो जाना चाहिए। मतलब इतनी उम्मीद करता हूं बेसिक की मैं आपको आता है, कहीं दिक्कत इसमें, कोई क्वेश्चन, आपके डाउट्स? अब आपके doubts, employer share of payroll tax is exempt from employee, question six. अब देखो हम इंडिया के टीसीएस से इसको कंपेयर मत करो बेटा, अब मैं टीसीएस एक अलग कॉन्सेप्ट है। अब आप अगर इंडिया वाला दिमाग लगाना शुरू कर दो, मैंने पहले बोला इंडिया वाला दिमाग नहीं लगाना कि आप टीसीएस में पहुंच गए कई बच्चे, ये टीसीएस नहीं है बेटा, टीसीएस समझाना मेरी ड्यूटी नहीं, मुझे आता है, बट जो मैं आपको कोर्स पढ़ा ही नहीं रहा, मैं उसके बारे में क्यों आपको ज्ञान देना शुरू कर दूं, फिर मैं आपको फिर इनपुट टैक्स क्रेडिट पढ़ाना शुरू कर दूंगा जीएसटी की। तो अब मैं केवल relevant to enrolled agent out लूंगा या यूएस टैक्सेशन। टीसीएस कोई कंसेप्ट नहीं है यहां पर अमेरिका में। सर अगला क्वेश्चन आता है कि सर पॉइंट नंबर सिक्स को एक्सप्लेन कर दीजिए। पॉइंट नंबर सिक्स पे चले जाते हैं।
जो मैंने ऊपर लिखा था पॉइंट नंबर सिक्स। अब मैंने आपको यह समझाया था कि पॉइंट नंबर सिक्स में कि मेरी सैलरी है ट्वेंटी थाउजेंड डॉलर, कितनी है? ट्वेंटी थाउजेंड डॉलर, और इसमें से दस परसेंट वो एम्प्लॉयर बोलता है कि भैया आपने ट्वेंटी थाउजेंड डॉलर कमाए हैं, यूएस गवर्नमेंट का सोचना है कि आपके ऊपर टेन परसेंट हमें विथहेल्ड काट लेना चाहिए, ऐसा यूएस गवर्नमेंट का सोचना है। तो उन्होंने क्या किया, ट्वेंटी थाउजेंड में से आपको टू थाउजेंड माइनस करके एटीन थाउजेंड वो पे करने को रेडी है, क्योंकि आपका हमें केवल विथहेल्ड टैक्स नहीं काटना है, हमें तो आपसे payroll tax भी कलेक्ट करना है, तो वो मैटर अलग है। लेकिन सिक्स पॉइंट में मैंने बोला था कि आपका विथहेल्ड टैक्स कितना होगा, टू थाउजेंड। अब मैंने क्वेश्चन ये पूछा था कि ये जो विथहेल्ड टैक्स है एज ए एम्प्लॉयर, क्या मुझे इस दो हजार के टैक्स की डिडक्शन मिलनी चाहिए क्या एज ए एक्सपेंडिचर? मेरा क्वेश्चन आप लोगों से ये था। नहीं मिलना चाहिए ना बेटा। क्यों नहीं मिलना चाहिए? अरे ये आपको जो ट्वेंटी थाउजेंड पे करना था वो ट्वेंटी ना पे करके आपको अट्ठारह पे कर रहा हूं, गवर्नमेंट को दो पे कर रहा हूं मैं, तो आपका पैसा काट के आपके बिहाफ पे गवर्नमेंट को डिपॉजिट कर रहा हूं, तो this is not my expenditure, तो how can I claim this as a expenditure? अब एक स्टूडेंट पूछ रहे सर payroll tax और FICA tax में क्या डिफरेंस? बेटा उसी का नाम, FICA tax का नाम ही payroll tax है, दोनों अलग नहीं है। अच्छा आप ही कई बच्चे दोनों एक ही समझ रहे हैं, दोनों अलग अलग समझ रहे हैं। अब एक क्वेश्चन एग्जाम्प्ट, देखो नवदीप लिख रहे हैं sir in question for employer share of payroll tax is exempt for employee. अब एक क्वेश्चन आया है, ये क्वेश्चन थोड़ा सा अजीब है but I will take care. देखिए एक क्वेश्चन है स्टूडेंट का कि जो एम्प्लॉयर का शेयर है, employer share of payroll tax, देखो यूएस गवर्नमेंट का सोचना है कि आप लोगों को रोजगार दे रहे हो तो आपकी एक ड्यूटी यह है कि आप उनकी Social Security और उनके Medicare के लिए भी कुछ काम करो। तो हमने आपको बोला कि आपने जो ट्वेंटी थाउजेंड की सैलरी पे करी है वो उसका आप सेवन पॉइंट सिक्स फाइव हमको जमा कराओ। अब मुझे बताओ क्या इसको एम्प्लॉय की इनकम मानना चाहिए? बड़ा अच्छा क्वेश्चन है।
क्या लगता है आपको ये एम्प्लॉय की इनकम मान ले क्या? मेरा क्वेश्चन तो आप लोगों से, तो ये नेट चला गया था। मेरा क्वेश्चन आप लोगों से है, am I audible to you? Hmm, audible हूँ ना? तो क्या सर इसको एम्प्लॉय की इनकम मान ले? नहीं। अभी इनकम क्यों नहीं मानना है और क्यों मानना है ये हम आने वाले समय में पढ़ेंगे। देखो अभी सारे कॉन्सेप्ट, अभी कई बच्चे बोल रहे सर FICA TAX बता दो, बेटा FICA TAX समझ ही नहीं रहे थे हम। क्या मैंने आपको FICA TAX समझा दिया? अभी नहीं समझाया। मैंने आपको समझाया क्या? पहले तो आपको ये खुद को समझ में आना चाहिए कि सर ने क्या समझा दिया। कई बच्चों को यही समझ में नहीं आ रहा कि क्या समझा दिया। बताओ क्या समझा दिया मैंने आपको। पहले तो ये लिखो कि क्या समझा आपने आज, नहीं तो आप खुद ही ढूंढ रहे सर क्या समझ लिया हमने। मैंने आपको payroll tax नहीं समझाया बेटा, समझाया ही नहीं। आप, आप बेजबरन समझ के बैठ गए कि हम payroll tax समझ में आया ही नहीं आपको payroll tax। आपको सिर्फ इतना पता चला है कि सर payroll tax की अकाउंटिंग कैसे हो। मैंने आपको payroll tax की अकाउंटिंग समझाई, आप बड़े खुश हो गए, बोले हमको payroll tax समझ में आ गया। अरे payroll tax आया ही नहीं समझ में बेटा अभी आप। आपको इतना समझ में आया कि जो एम्प्लॉयर एम्प्लॉय को पेमेंट करता उसमें से जो वो payroll tax काट लेता उसकी अकाउंटिंग क्या होती है और कितना amount as a income tax में एक्सपेंडिचर क्लेम कर सकते हैं, आपको ये समझ में आया है बेटा। अब जनरल एंट्री एक बार रिपीट करने का समय नहीं है, लेकिन फिर भी फटाफट रिपीट कर देते हैं। सैलरी का पेमेंट किया ट्वेंटी थाउजेंड, उसमें से फेडरल टैक्स काट लिया टू थाउजेंड, उसमें से सामने वाले का payroll tax काट लिया, ये वो है ना, काट लिया, ये हमने जो काटा था एम्प्लॉय का, ये हमें जमा कराना है ना, और हमने केवल हमारा जो हिस्सा था वो एक्सपेंडिचर के रूप में क्लेम किया और नेट सामने वाले को पेमेंट कर दिया। थोड़ा घर जाके इसको सोचना, सभी को क्लियर हो गया होगा आई गेस।